नमस्कार दोस्तों, मैं गजानन्द अग्रवाल। यहाँ पे हम भौतिक विज्ञान कक्षा बारह का प्रकाशिकी पढ़ रहे थे। अभी तक हमने चार वीडियो पढ़ लिए हैं, चार वीडियो तक हमने डाल दिए हैं और उसमें अभी तक हमने अवतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण तक पढ़ लिया है। आज हम लेकर आए हैं उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण के नियम। जिस तरीके से हमने अवतल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण के नियम देखे थे, उसी तरीके से है उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण के नियम। आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने मेरे पहले के चार वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार उनको देखें, तभी ये वीडियो भी आपको समझ में आएगा, क्योंकि ये उसी से लिंक है, उसी के आगे का टॉपिक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जब किरण मुख्य अक्ष के समांतर हो, यदि कोई किरण आ रही है और वो उत्तल दर्पण से आ, उत्तल दर्पण पे आ रही है और वो मुख्य अक्ष के क्या हो, समांतर हो, तब कैसा नियम लागू होगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये तो हो गई मुख्य अक्ष, ये जो है ये तो हो गई मुख्य अक्ष, और जो किरण आ रही है, किरण कौन सी आ रही है, ये वाली जो किरण आ रही है ये मुख्य अक्ष के क्या है, एक दूसरे के क्या है, दोनों समांतर हैं। तो मुख्य अक्ष के जब समांतर किरण आएगी तो ये दर्पण देखिए कौन सा है, उत्तल दर्पण है। और उत्तल दर्पण में हमने पढ़ रखा है उसकी अंदर वाली सतह पर तो हम कर देते हैं पॉलिश, और बाहर वाली सतह होती है वो होती है परावर्तक पृष्ठ। तो यहाँ से इसका क्या होगा, इस वाली सतह से इसका क्या होगा, परावर्तन होगा। परावर्तन होगा तो जो किरण आ रही है इससे टकराएगी, जब यहाँ पर टकराएगी, यहाँ पर टकराएगी तो टकराने के बाद वो चली तो इधर जाएगी, परावर्तन हो जाएगा उसका, यानी जिस माध्यम से आ रही है वापस उसी माध्यम में चली जाएगी। लेकिन चूंकि ये उत्तल दर्पण है तो हम क्या करेंगे, इस जो किरण जो है वो इधर जा रही है, जो ये इधर जा रही है इसको हम ऐसे डॉट डॉट कर कर यहाँ पर मिलाएंगे तो ये कहाँ पर मिलेगी, फोकस पर मिलेगी। तो हमें जो नियम याद रखना है वो नियम ऐसा याद रखना है कि यदि जब किरण मुख्य अक्ष के समांतर आएगी, प्रिंसिपल एक्सिस के समांतर आएगी, पैरेलल आएगी, तो वो कहाँ पर मिलती हुई प्रतीत होगी, फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होगी। याद करो दोस्तों, प्रतिबिंब की हमने परिभाषाएं पढ़ी है। प्रतिबिंब में हमने ऐसे पढ़ा था, या तो किरणें मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है। तो यहाँ पर मिलती हुई प्रतीत होगी, और जब किरण मुख्य अक्ष के समांतर आएगी तो कहाँ पर मिलती हुई प्रतीत होगी, फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होगी। दूसरा, फोकसीय किरण। फोकसीय किरण यानी यदि किरण अब किस पर आ रही हो, ये किरण ऐसे आ रही है सीधी इस पर, और ये किस पर आ रही है, अगर हम आगे मिलाएंगे तो फोकस पर आ रही है, तो फोकस पर आएगी तो वो परावर्तन के पश्चात किधर चली जाएगी, मुख्य अक्ष के समांतर चली जाएगी। ये किरण दोनों क्या हो जाएंगी, मुख्य अक्ष के समांतर। तो हमें याद इतना रखना है कि यदि कोई किरण फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होती है, फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होती है तो वो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर चली जाएगी। ये हमें याद रखना है। फिर तीसरा है, जब किरण वक्रता केंद्र पर आएगी तो वही नियम है, अगर वक्रता केंद्र पर आएगी तो ये तो फोकस हो गया, ये वक्रता केंद्र हो गया, तो अगर वक्रता केंद्र पर आती हुई प्रतीत होगी तो परावर्तन के बाद में वो किरण वापस उधर से ही चली जाएगी। एक बार फिर से मैं बता देता हूं दोस्तों, ये अगर उत्तल दर्पण है तो इसका अंदर वाली सतह पर तो हमने पॉलिश कर रखी है, ये बाहर वाली सतह क्या है, परावर्तक पृष्ठ है, यानी इस पर अगर हम प्रकाश डालेंगे तो वो प्रकाश जो है वापस इधर आ जाएगा, इससे टकराकर इधर आ जाएगा, टकरा कर इधर आ जाएगा तो वो मिलेगी नहीं, और मिलाने के लिए हमें उसको किस किधर ले जाना पड़ेगा, जैसे फोकस वक्रता केंद्र पर आ रही है तो वक्रता केंद्र पर लेके आना पड़ेगा। तो किरण अगर वक्रता केंद्र पर आएगी तो वक्रता केंद्र से ही वापस चली जाएगी और उसको हम यहाँ पे इस तरीके से दिखाएंगे। नियम वही चारों हैं, अवतल वाले ही, बस डायग्राम इनका अलग है। चौथा था हमारा तिर्यक किरण। तो तिर्यक किरण में देखिए दोस्तों, अगर किर, किरण किस पर आएगी, ध्रुव पर, किरण किस पर आएगी, ध्रुव पर, तो वो इधर से वापस चली जाएगी। ये चार नियम हैं, इनको राइट डाउन कर लो, लिख लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। वीडियो तब तक पॉज कर सकते हो आप। आगे बढ़ते हैं, उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। चारों नियम क्लियर होने के बाद में अब हम पढ़ते हैं उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब निर्माण। जब वस्तु कहाँ पर स्थित हो, अनंत पर स्थित हो, वस्तु या बिंब कहाँ पर स्थित हो, अनंत पर स्थित हो, तो उसका इस तरीके से चित्र बन जाएगा। ये अनंत पर यानी बहुत अत्यधिक दूरी पर वस्तु है। तो देखिए दोस्तों, हम मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, ये जैसे वस्तु है तो इस वस्तु के हर हिस्से से किरणें निकलेगी, तभी हमें वो हर हिस्सा उस वस्तु का दिखाई देता है। लेकिन हम हमें समझने के लिए केवल एक या दो ही किरण लेंगे, तो हमने केवल दो ही किरण यहाँ पर ले रखी है। तो जब पहली वाली किरण इधर से आई तो ये देखिए पहला नियम याद करिए, अगर मुख्य अक्ष के समांतर आएगी तो वो चली तो इधर जाएगी और उसको मिलाएंगे कहाँ पर, फोकस पर। ऐसे ही ये वाली किरण भी मुख्य अक्ष के क्या है, समांतर है, और मुख्य अक्ष के समांतर है तो चली तो इधर जाएगी और फिर मिलाएंगे कहाँ पर, फोकस पर। तो याद कीजिए दोस्तों, हमने बोला था प्रतिबिंब की परिभाषा से कि अगर मिलती हुई प्रतीत हो, तो देखिए दोस्तों ये ये वाली किरण तो इधर चली गई, ये वाली किरण इधर चली गई, तो दोनों किरण परावर्तन के बाद में मिल नहीं रही है, मिल नहीं रही है, तो इसलिए हमने ये डॉट डॉट कर कर मिलती हुई दिखा रहे हैं इसको, मिलती हुई प्रतीत हो रही है, और मिलती हुई प्रतीत होती है तो प्रतिबिंब कैसा बनता है, आभासी व सीधा बनता है। तो प्रतिबिंब की स्थिति, प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, फोकस पर बनेगा। प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, फोकस पर। अगर वस्तु हमारी इतनी बड़ी थी तो फोकस पर बिंदुवत। प्रतिबिंब का आकार कैसा रहेगा? अत्यंत छोटा या बिंदुवत। और प्रतिबिंब कैसा बनेगा? सीधा व आभासी, क्योंकि यहाँ पर किरणें जो है वो मिलती हुई प्रतीत हो रही है, हम उनको मिला रहे हैं, तो प्रतिबिंब कैसा बनेगा? सीधा व आभासी बनेगा। प्रतिबिंब का आकार कैसा रहेगा? अत्यंत छोटा या बिंदुवत। प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ पर है? फोकस पर। फिर दूसरा नियम है, जब वस्तु अनंत व ध्रुव के मध्य स्थित हो, उत्तल दर्पण के लिए दो ही स्थितियां होती है, एक तो जब अनंत पर हो और एक अनंत व ध्रुव के मध्य स्थित हो। तो अनंत ये वस्तु, ये तो हो गई हमारी वस्तु, ये हो गया हमारा ध्रुव, यहाँ पर क्या है? ध्रुव। तो अनंत और ध्रुव के बीच में हमारी वस्तु है। तो इस वस्तु से एक किरण तो ये चली, ये किरण क्या है? मुख्य अक्ष के समांतर है। तो पहले नियम के अनुसार किरण परावर्तन के बाद चली तो इधर जाएगी, लेकिन उसको लाएंगे कहाँ पर? हम फोकस पर लेकर आएंगे। दूसरा चौथा नियम हमने पढ़ा था तिर्यक वाला, तिर्यक किरण अगर इधर आएगी तो वो चली तो इधर जाएगी। अब दोनों किरणें परावर्तन के बाद में मिल नहीं रही है, तो हम इनको मिलाएंगे तो ये डॉट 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 तो इधर दिखा रखा है, ये डॉट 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 इधर दिखा रखा है, तो यहाँ पर काट रही है, तो हमारी प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है? प्रतिबिंब बन रहा है यहाँ पर, हमारा प्रतिबिंब बन रहा है। वस्तु बड़ी है, प्रतिबिंब छोटा है। ठीक है दोस्तों, तो प्रतिबिंब की स्थिति, तो इसमें याद रखना है प्रतिबिंब की स्थिति ध्रुव व फोकस के बीच में, ये तो ध्रुव हो गया, ये फोकस हो गया, और इन दोनों के बीच में, तो प्रतिबिंब बनेगा ध्रुव व फोकस के बीच में। प्रतिबिंब का आकार वस्तु से छोटा, मिलती हुई प्रतीत हो रही है, तो सीधा व आभासी प्रतिबिंब बनेगा। अब ये इसी का, इस कंडीशन का ही उपयोग होता है उत्तल दर्पण के अंदर, या उत्तल दर्पण के लिए इस कंडीशन का हम उपयोग करते हैं हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में, हमारी जो ज़िंदगी में इसका यूज करते हैं। तो पहले हम पढ़ते हैं उत्तल दर्पण के उपयोग। तो देखिए दोस्तों, ये गाड़ी का साइड मिरर है, साइड मिरर में ये पीछे से कोई ट्रक आ रहा है, तो ये पूरा का पूरा ट्रक हमें दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए क्या कर रखा है, वस्तु जो है वो अनंत और ध्रुव के बीच में रखी हुई है। वस्तु जो है वो अनंत, यानी जो ट्रक जो है वो इस उत्तल दर्पण के अनंत अनंत और ध्रुव के बीच में रखा हुआ है, इसलिए ट्रक अगर बड़ा है तो उसका छोटा प्रतिबिंब बन रहा है इस कांच के अंदर। तो इस ये कांच के अंदर जो साइड मिरर है उसमें ट्रक का छोटा प्रतिबिंब बन रहा है। यानी तो उत्तल दर्पण का प्रयोग किसमें होता है? उत्तल दर्पण का प्रयोग सामान्यतः पार्श्व दृश्य दर्पण यानी साइड मिरर में किया जाता है। ये पार्श्व इस तरीके से लिखा जाएगा, पा पार्श्व साइड मिरर में किया जाता है, क्योंकि साइड मिरर में हमें सारी की सारी पूरी की पूरी गाड़ी हमें दिखाई दे जाएगी। कौन सा नियम लगेगा? स्थिति ये लगेगी कि वस्तु जो है वो अनंत और ध्रुव के बीच में रखी हुई है। दूसरा जो महत्वपूर्ण है वो होता है दोस्तों सिक्योरिटी दर्पण में। ये क्या है? सिक्योरिटी ग्लास है। ये कपड़ों का कोई दुकान है, कपड़ों की दुकान के अंदर ये हमने, ये उत्तल दर्पण है हमारा। तो अगर वस्तु जो है अनंत और ध्रुव के बीच में रखी हुई होगी तो उसका छोटा प्रतिबिंब बनेगा, तो इसके अंदर ये सारी की सारी दुकान दिखाई दे रही है। तो कोई भी चोरी यहाँ से नहीं कर सकता, हम केवल इस दर्पण में देखकर इस दुकान पे नजर रख सकते हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं दुकानों में उत्तल दर्पण का इस्तेमाल सिक्योरिटी दर्पण में किया जाता है। तो यह है उत्तल दर्पण के उपयोग। अब हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो अब हम यहाँ पे लेके आए प्रश्न। ये प्रश्न आपको कमेंट करके उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न है, क्या उत्तल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है? उत्तल दर्पण पर हमने पढ़ा हुआ है दो तरीके के प्रतिबिंब बनते हैं। वास्तविक वास्तविक प्रतिबिंब स्क्रीन पर आ सकता है, पर्दे पर आ सकता है, जबकि आभासी प्रतिबिंब स्क्रीन पे या पर्दे पे नहीं आ सकता। तो उत्तल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है या नहीं? नहीं तो क्यों, हाँ तो क्यों, आपको कमेंट में बताना है। एक उत्तल दर्पण है और एक अवतल दर्पण है, उन पर बैंगनी प्रकाश के स्थान पर लाल प्रकाश हम डाल रहे हैं। पहले बैंगनी डाल रहे थे, फिर बैंगनी को हटाकर अब लाल प्रकाश डाल रहे हैं, तो उसकी फोकस दूरी में क्या परिवर्तन होगा ये बताना है। आपतित करने पर फोकस दूरी में क्या परिवर्तन होगा। तीसरा प्रश्न है, बिल्कुल लॉजिकल प्रश्न है, ये छोटी छोटी बातें अगर आप समझ जाओगे तो फिजिक्स में कहीं नहीं अटकोगे। एक आदमी एक विशेष सेट के दर्पण के सामने खड़ा है, मतलब एक विशेष दर्पण है उसके सामने खड़ा है, और उसका प्रतिबिंब बहुत छोटे सिर का, उसका सिर तो कैसे दिखाई दे रहा है बहुत छोटा, और एक मोटा शरीर, शरीर कैसा दिखाई दे रहा है बहुत मोटा, यानी पेट उसको बहुत बड़ा दिखाई दे रहा है। पैर उसको कैसे दिखाई दे रहे हैं, सामान्य आकार के पैर हैं, पैर उसको जैसे हैं वैसे के वैसे दिखाई दे रहे हैं। सिर बहुत छोटा है, मोटा शरीर दिख रहा है, पैर उसको जैसे हैं वैसे के वैसे दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो दर्पण है ये तीनों हिस्सों के आकार के बारे में आप क्या कह सकते हैं, ये तो तीनों हिस्से हैं दर्पण के, वो कौन-कौन से हिस्से हैं वो आपको बताने हैं। ये तीनों प्रश्न के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, नहीं भी आएंगे तो हम अगले लेक्चर में इसको डिस्कस करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आ, पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, बहुत अच्छा मौका है आप लोगों के पास में। इसी के साथ धन्यवाद।